मुख्य मंट्री योगी आदित इनात ने आम बजट दोहज़ार तेज़ चोविस को लोग कल्यान कारी बताते हुए इसकी काफी सरहना की सीम ने हर वर्गी की समरिधी का मार्गर प्रसस्त करने वाले केंडरिय बजट का स्वागत किया साथ ही सर्व समाज के हितों का ध्यान रखने के लिए प्रधान मंट्री वा केंडरिय वित्य मंट्री का अभिनंदन किया मुख्यमंट्री ने कहा कि केंद्रिय बजट गाउं, गरीब, किसान, नौजवान, महिलाउं, समेत समाज के हरवर्ग की आशाओं और रास्ट के समगरूत थान की अपेक शाओं को पूरा करने वाला है यह बजट निसंदे भारत को आर्थिक महाशक्ती बनाने के दिशा में मील का पत्थर साबित होगा आम बजट 2023-24 में नए भारत की समरिद्धी का संकल्प है, अंतियोदेय का विजन है और 130 करोन देश वास्यों की सेवा का लक्षे है स्रीयम ने कहा कि आज़ादी के अमरित काल में प्रस्तुत विक्सित भारत के संकल्प को पूर्णिक करते हुए सर्वसमावीशी और लोक कल्यानकारी के इन्रिय बजट 2023-24 का स्वागत करता हूँ इस संबंध में गोरेकपूर नियोज से बात करते हुए मुख्यमंद्री योगी आदितिनात ने कहा देश की संसद में आज प्रस्तुत हुआ आम बजट नए भारत की संब्रिति का एक निया संकल्प है अन्तोदे का विजन है एक सो तीस करोड भारत वास्यों की सेवा का लक्से भी है वर्तवान केंद्रिय वजट गाओं गरीब किसान नौजवान और महलाई समेथ समाज के हर गवर की आसाओं और भारत जैसे दुनिया के सबसे बड़े लोक तंत्र की समगर उत्थान के पिक्साओं की पूर्ति करने वाला है निसंदे यह वजट भारत को आर्थिक महासक्ति बनाने की दिसा में मील का पत्थर सावित होगा आजादी के अम्रित काल में प्रस्तुत विक्सित भारत के संकल्प को पूर्ण करते भे सरस्वमावेसी और लोक कल्यानकारी केंद्रिय वजट तोजार तेईस सोबिस का मैं स्वागत करता हूँ आदनिय प्रधान मंत्री जी और मान्य के इंद्रिय वित मंत्री जी का मैं हिरदे से विनंदन करता हूँ